भारत में फलों की खेती माल निर्यात करने के लिए एक प्रमुख व्यवसायिक क्षेत्र है और इस प्रकार यह अंतर्राष्ट्रीय राजस्व की अच्छी मात्रा में कमाई करता है। अगर उन्नत तकनीकियों को अपनाकर किसान खेती करे, इस दायरे को और बढ़ा सकते हैं। आमतौर अभी ज़्यादातर किसान देसी किस्मों की खेती करते आ रहे हैं, जिसमें आशानुरूप उत्पादन नहीं मिलता है, जबकि आज कई उन्नत प्रजातियाँ विकसित हो चुकी हैं, जिनमें पैदावार तो अधिक होती ही है, साथ ही इनमें पोषक तत्व प्रचुर मात्रा और रोग व कीटों से लड़ने की क्षमता भी अधिक होती है। अगर बागवानी क्षेत्र में देखें तो इस क्षेत्र में कई नई किस्में विकसित हो चुकी हैं, जो कि कम क्षेत्र में अधिक उत्पादन देती है। आम की किस्मों की बात करें तो सघन बागवानी के लिए आम्रपाली, गुलाब खस, मलिका का नाम प्रमुख तौर पर आता है। इसी तरह सामान्य बागवानी के लिए जरदालू, मालदा, दुधिया, मालदा, सिपिया, लंगड़ा, दशहरी, पहाड़फर, सिंदुरिया, रत्ना, मंजीरा, सबरी, राजेंद्र राम सिंधु आदि को लगा सकते हैं। किसान भाइयों, अमरूद की लोकप्रियता कम नहीं, इसकी बागवानी भी सघन और सामान्य दोनों रूप में की जाती है। इसकी उन्नत प्रजातियों में इलाहाबादी सफेदा, पंत प्रभात, लखनऊ उनचास, ललित, श्वेता, मृदुला, सीडलेस अमरूद, नासिक धारदार, पंजाब पिंक, अर्का अमूल, एप्पल, गुआवा, चित्तीदार आदि प्रमुख किस्में हैं। इन किस्मों की खेती आप कर सकते हैं। अगर केले की उन्नत किस्में की बात करें तो इसकी खेती सब्जी और फल दोनों के लिए की जाती है, जिसमें सब्जी वाले केला किस्में बतीसा, मुठिया, कचकेल आदि प्रमुख है। वही फलों के लिए अल्पान, चंपा, मालभोग, रोबस्टा, चिनिया, डवार, कावेडिन्स, चीनी चंपा, बरसाई आदि किस्मों का प्रयोग कर सकते हैं। बिहार में लीची की बात करें, इसके किस्मों को परिपक्व अवस्था के आधार पर बांटा गया है। जैसे मई माह के प्रथम पक्ष में पकने वाली किस्में हैं देसी, अर्ली, बेदाना। मई माह के दूसरे पक्ष में पकने वाली किस्में हैं शाही रोज, सेंटेड और पूर्वी। इसी तरह मई माह के अंत में पकने वाली किस्में हैं चाइना, कस्बा, मंदराजी, लेट बेदाना आदि। आप इनके गुणों के आधार पर किस्मों का चयन कर सकते हैं। पपीते की किस्मों की बात करें तो Pusa delicious, Pusa majesty, Pusa giant, Pusa dwarf, Pusa नन्हा, सीओ एक रेडी लेडी, सात सौ छियासी, कुर्क हनी, वाशिंगटन, कोयम्बटूर आदि में से किसी भी किस्म का चुनाव कर सकते हैं। इसी तरह नींबू वर्गीय फलों की बात करें तो इसमें कागजी नींबू के लिए पूर्वी कागजी नींबू, विक्रम, प्रामलिनी, सिलेक्शन उनचास, सीडलेस आदि प्रमुख है। वहीं नींबू के लिए नेपाली, उवलांग, पंत लेमन, आसाम लेमन, गंधराज, बारामसी आदि प्रमुख किस्में हैं।
वही अनार की बात करें तो इसकी खेती का दायरा भी हमारे क्षेत्र से बढ़ रहा है। इसकी उन्नत किस्मों में गणेश, भगवा, रूबी, सुपर भगवा आदि प्रमुख किस्में हैं। इनकी खेती भी सघन और सामान्य तौर पर कर सकते हैं। बागवानी करने से पहले कुछ बातों पर खास ध्यान दें, जैसे पेड़ों की किस्में हमेशा भूमि के अनुसार ही चुनें। कम उपजाऊ भूमि में कलमी आम नहीं लगाएँ, ऐसे स्थान में अमरूद आदि कठोर किस्में ही लगाएँ। इसी प्रकार थोड़ी रेह वाली और खराब ज़मीन में लिसोड़ा, बेर, आंवला आदि के पेड़ ही लगाएँ। पानी ठहरने वाले स्थान में तुरमिले फल के पेड़ जैसे संतरा, माल्टा, नींबू आदि नहीं लगाएँ। किस्मों का चुनाव उस स्थान की जलवायु के अनुसार ही करनी चाहिए। वहीं नए पौधों को भी विश्वसनीय संस्थाओं से ही खरीदना चाहिए ताकि पौधे स्वस्थ और शुद्ध क्वालिटी के पौधे मिल सके। एक बात का और ध्यान रखना चाहिए कि फल के पेड़ों की वे किस्में हमेशा लगाना लाभप्रद रहता है, जिनके फलों की मांग बाज़ार में काफ़ी है और किस्मों के फलों के दाम बाज़ार में अच्छे मिलने की उम्मीद है। सस्ते रद्दी किस्म के फल के पेड़ लगाना लाभप्रद नहीं होता, इसलिए किस्मों के चुनाव के लिए उद्यान विभाग के कर्मचारी से राय लेकर बाग लगाना ठीक रहता है।